नमस्कार, जय हिंद साथियों, एक बार फिर आपका स्वागत है और बात करते हैं अपन typing के रिगार्डिंग ही। typing कर रहे होंगे आप सभी लोग, यही उम्मीद है आप लोगों से। एक तो बात करेंगे इस वीडियो में कि typing की कितनी पॉसिबिलिटी है, एग्जैक्ट डेट तो अभी तक नहीं नहीं किसी को पता है। और कुछ आपके कमेंट भी थे कि typing के रिगार्डिंग, और एक स्टेनो के भी थे कि स्टेनो की तैयारी अभी करें, थोड़ा मतलब कर तो रहे हो आप लोग जो लगभग तैयारी कर रहे हैं, उनमें यह था कि HIGH COURT पे भी ध्यान दें क्या ये था। तो स्टेनो वालों के तो लिए तो यही है कि आप पहले जो आपकी स्टेनो की एग्ज़ाम है उसी पे ध्यान दीजिए, क्योंकि आपके इसमें तीन पार्ट आते हैं LDC में, दो हिंदी इंग्लिश की typing, एक एफिशिएंसी। हिंदी की typing और एफिशिएंसी आपकी बढ़िया हो ही जाएगी, फिर उसके बाद में इंग्लिश करनी है तो आप उसके बाद में उसको टाइम देना, ये ज़्यादा बढ़िया रहेगा। और यही है आपके लिए कि typing आप पहले एग्ज़ाम स्टेनो में पूरा फोकस कीजिए। ये था वीडियो में आगे बढ़े, एक बार फिर आपसे सभी से निवेदन है, रिक्वेस्ट है कि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए चैनल को। ये है, आगे बढ़ते हैं अपन कि एक तो कॉमन था कि अब 400 वहाँ हिंदी के 400 वर्ड आएंगे या 500 आएंगे, तो हिंदी के लिए तो बता आपने बोला था कि 400 आएंगे या इंग्लिश के लिए 500 वर्ड आते हैं, फिक्स है क्या? एक सब फिक्स नहीं है। ये आते हैं अपने कॉमर्शियल असिस्टेंट एग्जाम थी उसके अंदर था कि 400 की स्पीड, 400 वर्ड आएंगे, 10-5 मिनट आपको टाइप करने और 500 थे इंग्लिश से। इसमें ऐसा नहीं होता है, इसके अंदर पैराग्राफ आएगा, पैराग्राफ कितने वर्ड आते हैं ऐसा इतना फिक्स नहीं है, लेकिन लगभग पचास इंग्लिश की 60 प्लस स्पीड होती है तो वो पूरे टाइप हो जाते हैं। उसके बाद में पैराग्राफ पूरा हो जाता है, मान लो आपने स्क्रॉल कर दिया एक बार और फिर टाइप हो गया, तो फिर वापस आपको ऊपर से जहाँ था वहाँ से टाइप करना होता है। इसके अंदर ये सीन रहता है इसमें। अगर आपने पूरा टाइप पैराग्राफ टाइप कर दिया, मान लो स्पीड बहुत बढ़िया है, तो एक मिनट पहले आपने टाइप कर दिया पूरा, तो आप वापस ऊपर से हैं वो वर्ड टाइप कर सकते हो। यह था। ऐसा ही हिंदी के अंदर होता है, फिक्स वर्ड नहीं आते हैं, वापस आपको टाइप करना होता है। एक चीज़ तो ये हो गई कि वर्डों का कोई फिक्स नहीं है इसके अंदर, है ना। एक चीज़ बेसिक चीज़ ये भी थी, ये भी है, अब आप इसको महसूस कर रहे होंगे कि 30 से 40 आपने जब स्पीड पढ़ाई बढ़ी थी आपकी तो थोड़ा टाइम कम लगा था, थोड़ी इजी लगी थी यार, 30 से 40 बिल्कुल आ गई। फिर 40 से 50 में जोर आता है, फिर 40 से 50 करने में बहुत जोर आता है, और 50 प्लस जाने में तो और भी ज़्यादा टाइम लगता है। तो ये चीज़ आपने महसूस की होगी कि यार 30 से 40 या शुरू से की थी, 40 तो बिल्कुल जल्दी आ गई थी, तो इसमें टाइम लगता है, आपको घबराना नहीं है, ये सबके साथ ही होता है ये चीज़। आप ये सोचो कि नहीं यार मेरे साथ ही हो रहा है, अब 40 प्लस नहीं जा रही, या 50 हो गई, 50 प्लस जाने में बहुत जा ही नहीं रही, क्या चक्कर है, ये सबके साथ ही होता है, ये आपके साथ नहीं हो रहा है, सबके साथ ही होता है। 50 प्लस जाने में बहुत टाइम लगता है, फिर बहुत ही मतलब बढ़ती है। लेकिन ये है कि 40 से 50 और वो सबके साथ ही हो, टाइम दोगे आप, टाइम देते रहो देते रहो, ऐसे ही बढ़ेगी आप जैसे, लेकिन टाइम देना है आपको, ऐसे नहीं कि टाइम नहीं दे रहे हो फिर आप ये सोचो कि यार बढ़ क्यों नहीं रही typing, ये क्या चक्कर है। तो ये चीज़ थी। तो 40 से 50 बढ़ने में टाइम लगेगा थोड़ा, वो सबको ही लगता है, आपके साथ नहीं है ये, सबके साथ ही होता है ये। तो इस चीज़ें आप टेंशन मत करना कि यार क्या हो रहा है, बढ़ क्यों नहीं रही, क्यों आप उम्मीद ये करते हो कि डेली करें तो डेली दो तीन बढ़नी चाहिए अपनी, ऐसा नहीं होता है। वो मतलब पॉइंट में पॉइंटों में बढ़ती है, फिर घट जाती है, फिर बढ़ती है, ऐसे बढ़ती है वो। वो सबके ही साथ होता है, आपके साथ ही नहीं होता है। ये चीज़ हो गई बात, ये तो हो गया आपके बेसिक जो कमेंट थे वो थे। और अब आपको बिल्कुल typing पे ही पूरा फोकस रखना है, जी जान लगा देनी है आपको। आपके सामने है जॉब लेना, अब आपके हाथ में है ये, आपके पास रिटर्न भी है और आपके पास सौ नंबर का मैटर है, आप कितने नंबर ला सकते हो, आपके रिटर्न में कितने नंबर हैं, जॉब लेना आपके हाथ में है साथियों, आपके पास मौका है। समझाना, मोटिवेट करना मेरा काम है, आप कितना होते हो वो आप पे डिपेंड है, आप मोटिवेट हो सबसे बढ़िया बात है, फिर भी आप नहीं हो बताना ये मेरा काम है। हर कोई ये चीज़ बताता नहीं है क्योंकि कंपटीशन का टाइम है ये, हर कोई ऐसा बताना नहीं चाहता है कंपटीशन बढ़ता है। बाकी ऐसा मेरा सीन नहीं है, मैं अलग अलग है, अपने विचार अलग हैं, तो अपन उसी के हिसाब से मैं आपको वीडियो बनाता हूँ, बताता हूँ, और आप उसी के रिगार्डिंग आप हर लगभग वीडियोस देखते हो। तो typing पे ही पूरा फोकस रखना है, जो भी है आपको बिल्कुल भी टाइम वेस्ट नहीं करना है, मेरा कहना यही है आपको। बाकी और कुछ हो आपके डाउट तो आप कमेंट कर देना या मैसेज कर देना, ये चीज़ थी। तो आपको पूरे जी जान से typing करनी है। और बात करते हैं लगभग अनुमानित एग्ज़ाम Date कब तक आ सकती है। तो एग्ज़ाम Date देखो नौ से सत्रह सितंबर स्टेनो की है, स्टेनो से पहले एग्ज़ाम होने की कोई संभावना नहीं है, तो लगभग बीस दिन से पहले तो होने की कोई संभावना नहीं, तो बीस दिन तो कम से कम है आपके सामने। फिर उसके बाद में कब तक हो सकती है वो फिक्स नहीं है। और बाकी ऐसे भी कोई कोई सूचना आई नहीं है कि इस दिन को करवा सकते हैं अभी तक, ये विचार विमर्श चल रहा है उस पर कि कब तक करवाना है क्या, ये उनका एग्ज़ाम सेल का काम है, क्या करवाएगी कब करवाएगी। आपको पहले जैसे बोला था मैंने, आज भी ये बोला, आपको तैयार रहना, ये बीस दिन काउंट नहीं करने हैं कि नहीं आप बीस दिन आप थोड़ा रिलैक्स कर लेते हैं, ऐसा नहीं। आपको हर दिन तैयार रहना इसी ईमानदारी से और अपनी मेहनत से, अपनी ईमानदारी से ही मेहनत करनी है आपको हो रही है। और आज के टाइम अभी के दिनों में थोड़ा वायरल होना, ये मौसम चेंज हो रहा है, तो अपने स्वास्थ्य का भी ध्यान रखना है, सबसे ज़्यादा ज़रूरी वही है। स्वास्थ्य के साथ शरीर से, शरीर के साथ खिलवाड़ मत करना, कहीं ऐसा ना हो कि अपन थक भी गए फिर भी बैठे हैं। जब कोई भी काम शुरुआत करते हैं तो वो हैबिट में नहीं आता, उसको तीन चार दिन लगते हैं। तो आपने शुरू में ज़्यादा टाइम दिया होगा typing, तो कमर दर्द भी होता है, कंधे में दर्द होता है, उंगलियों में दर्द होता है चारों, तो फिर भी आप ज़बरदस्ती करो, थोड़ा उसको मेंटेन रखना, नहीं ज़्यादा वो ज़्यादा जोश भी कभी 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 कभार नुकसान हो जाता है। तो स्वास्थ्य का भी ध्यान रखिए अपने आप का, और फिर typing कीजिए। थोड़ी बहुत हल्की फुल्की बुखार आती है तो उन चीज़ों का ध्यान रखना, आप सीधा वायरल है बस ये रखना कि पूरी चीज़ें खाने पीने में ध्यान रखो। पानी का लेवल होता है, पानी शरीर में जितना पानी पियोगे आप उतना ही एनर्जी लेवल डाउन अप रहता है, इस चीज़ का भी आप ध्यान रखना, ठीक है साथियों। बाकी आपके जो थे दो तीन दिन मैं बिजी भी था थोड़ा, और ऐसे ही कुछ चल रहा था, तो मैंने वो वीडियो भी नहीं डाला था। तो अब आपको भी लग रहा था यार वीडियो तो आ ही जाना चाहिए, थोड़ा बहुत मोटिवेट हो जाना चाहिए था। बाकी कुछ न्यूज़ है आने वाली थी, क्या है वो थी, तो ये अपने बेसिक चीज़ें ही हैं इसमें मोटिवेट रखने के लिए। और जो बेसिक आप कमेंट थे वो मैंने लिए, ये है इस वीडियो में। आज के वीडियो में इतना ही साथियों। बाकी चैनल पर नहीं हो तो एक बार और मैं आपको बोल देता हूँ, सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कर दीजिए। आज की वीडियो में इतना ही। Thank you so much.